Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं और आज मैं आपके सामने बंधन असेट मैनेजमेंट कंपनी के कुछ बेहतरीन से Mutual Funds की चर्चा करने की चेष्टा करूंगा आपके सामने। अगर मैं बंधन असेट मैनेजमेंट कंपनी के बारे में बात करूं तो बहुत कम लोगों को जानकारी है Bandhan AMC से रिलेटेड। जी हाँ, वहीं अब अब अगर Bandhan AMC के कुछ Mutual Funds की चर्चा करके देखें तो यहाँ पर देखेगा Bandhan sterling value fund value oriented category से होकर के आता है। अब अगर आपको वैल्यू ओरिएंटेड कैटेगरी नहीं पता, पर मैं आपको इससे रिलेटेड एक म्यूचुअल फंड की बात करूंगा, उससे सभी को डाउट क्लियर हो जाएंगे कि ये किस तरीके का म्यूचुअल फंड होगा। बंधन स्टर्लिंग वैल्यू फंड की बात करेंगे, नौ हज़ार सात सौ छप्पन करोड़ का इसका असेट साइज है, point six point six eight percent का बहुत ही छोटा सा एक्सपेंस रेशियो लेकर के चल रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर मैं इसके एग्जिट लोड की बात करूंगा तो एक साल के अंदर निकलोगे और दस परसेंट से ज़्यादा के अगर आपने यूनिट बेच दिए, अगर ये दोनों चीज़ें एक साथ कर दी आपने तो एक परसेंट का अलग से आपसे एग्जिट लोड लिया जाएगा। दस साल में देखिए चार सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न दस साल में बना के दिया है। तीन महीने में ग्यारह परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न इन्होंने बना के दिया है। इसके साथ साथ जैसा कि मैंने आपसे कहा, वैल्यू ओरिएंटेड कैटेगरी के कुछ Mutual Funds को अगर आपको जानना हो तो S B I contra direct plan growth का नाम जरूर आपने सुना होगा, एस बी आई कॉन्ट्रा, ठीक है। H S B C value fund का नाम भी आपने सुना होगा, J M value fund direct plan growth का भी नाम आपने सुना होगा। तो इसी कैटेगरी में एक म्यूचुअल फंड और आता है जिसका नाम है Bandhan sterling value fund direct growth. जी हाँ, Bandhan AMC का एक म्यूचुअल फंड और आता है जिसका नाम है Bandhan banking and PSU debt fund direct growth. जी हाँ, पीएसयू डेट फंड की अगर मैं बात करूंगा तो बहुत ज़्यादा इस समय पीएसयू का क्रेज चल रहा है, चाहे शेयर मार्केट में शेयर के अंदर हो, चाहे फिर वो Mutual Funds के माध्यम से ही क्यों ना हो। चौदह हज़ार एक सौ नौ करोड़ का इसका असेट साइज है, पॉइंट थ्री थ्री परसेंट का बिल्कुल मिनिमम इसका एक्सपेंस रेशियो है। Nifty banking and PSU debt index A two को ये फॉलो करके चल रहे हैं, बेंचमार्क है ये। विड्रॉवल पे आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जा रहे हैं यहाँ पर। दस साल में पैसे को केवल इन्होंने डबल किया है, तीन महीने में एक परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न इन्होंने बना के दिया है। इसके साथ साथ अगर आपको नहीं पता है तो Bandhan small cap fund direct growth भी Bandhan AMC से होकर के आता है। पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ का इसका असेट साइज है। इसका भी एक्सपेंस रेशियो बिल्कुल मिनिमम मात्र है, केवल पॉइंट थ्री फाइव परसेंट का, और एक साल के अंदर यहाँ पर निकलने की कोशिश करोगे तो एक परसेंट का अलग से एग्जिट लोड भी लगा के रखा हुआ है। तीन साल में पैसे को एक सौ उन्नीस परसेंट का रिटर्न बना के दिया है और तीन महीने में इन्होंने अट्ठारह परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर करके दिया है। इसी सीरीज में अगर मैं Bandhan AMC के किसी और म्यूचुअल फंड की चर्चा करूं तो देखिए Bandhan large cap fund direct growth का भी नाम पीछे नहीं लिया जा सकता है। एक हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ का असेट साइज है, पॉइंट नाइन टू परसेंट का, जो कि एक लार्ज कैप कैटेगरी में बहुत ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो ये चार्ज करके चल रहे हैं। एग्जिट लोड के नाम पे इन्होंने केवल तीस दिन का समय लिया है और इसके बाद आप आसानी से बिना एग्जिट लोड के यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। तीन महीने में ग्यारह परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न बना के दिया है। दस साल में पैसे को तीन गुना ऑलमोस्ट दो सौ इक्यासी परसेंट का रिटर्न इन्होंने डिलीवर करके दिया है।
वहीं अब अगर मैं आपके सामने Bandhan liquid direct plan growth की बात करें तो तेरह हज़ार चार सौ सतहत्तर करोड़ का इसका असेट साइज है। पॉइंट वन टू परसेंट का केवल एक बहुत छोटा नाम मात्र का एक्सपेंस रेशियो चार्ज करके चल रहे हैं। एग्जिट लोड से रिलेटेड इतनी बड़ी कहानी लिखी हुई है, आप आराम से बैठ के पढ़िएगा इसको, पर आपको अल्टीमेटली ये पता चलेगा कि केवल छः दिनों का इन्होंने एग्जिट लोड लगा के रखा हुआ है। रिटर्न के मामले में बात करें तो 10 साल में केवल छियासी परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न बना के दिया है और तीन महीने में केवल डेढ़ परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। आप अल्टीमेटली लिक्विड फंड के अंदर आप ये समझो कि सेविंग बैंक से ही, सेविंग बैंक के बराबर ही जो आपका सेविंग बैंक में पैसा पड़ा रहता है उसी के बराबर आपको ऑलमोस्ट एक तरीके से इंटरेस्ट रेट ऑफ रिटर्न मिलते हुए देखने को मिलता है। अगर मैं लिक्विड फंड्स की और भी चर्चा करूं तो महिंद्रा मनु लाइफ का लिक्विड फंड आप देख सकते हो, क्वांट लिक्विड फंड देख सकते हो, बड़ौदा बीएनपी पेरिवास का भी लिक्विड फंड की तरफ एक बार नजर मार सकते हो। बंधन मल्टी कैप फंड का भी नाम बड़े जोरों शोरों से मार्केट के अंदर चल रहा है। 2303 करोड़ का इसका असेट साइज है, पॉइंट फोर नाइन परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है और एक साल का इन्होंने एग्जिट लोड रखा है कि अगर आप एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करेंगे तो अलग से एक परसेंट का एग्जिट लोड भी आपसे लिया जाएगा। देखिए एग्जिट करने में कोई रोक नहीं है, पर अगर आपने किया तो एक परसेंट का चार्जेस इनको पे ऑफ करना पड़ेगा। एक साल में चवालीस परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न बना के दिया और तीन महीने में बारह परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने बना के दिया है। इसके परे अगर मैं बंधन के कुछ और म्यूचुअल फंड्स की चर्चा करूं या आप भी जानना चाहेंगे कि Bandhan AMC से रिलेटेड कौन-कौन सी कैटेगरी Bandhan AMC डिलीवर करती है अपने इन्वेस्टर्स को, तो देखिए Bandhan banking and PSU debt fund नाम ऑलरेडी मैं ले चुका हूं। Bandhan ELSS tax saver fund, जी हाँ ईएलएसएस अगर किसी को नहीं पता तो पता होना चाहिए कि अगर आप भारत देश के अंदर इनकम टैक्स पेयर हो तो एटीसी के अंदर ओल्ड रिजीम के अंदर आपको एक लाख पचास हज़ार रुपये तक का डिडक्शन देखने को मिल सकता है। उसमें तमाम स्कीम तमाम स्कीम के अंतर्गत एक स्कीम ये भी आती है कि अगर आपका इक्विटी ओरिएंटेड ईएलएसएस कैटेगरी के म्यूचुअल फंड में अगर आपका पैसा है तो आपको एक लाख पचास हज़ार रुपये के अंदर कंसिडर कर लिया जाता है। तो जिस वजह से ईएलएसएस कैटेगरी उन लोगों के लिए ज़्यादातर इंपॉर्टेंट रहती है जो लोग टैक्स पेयर हैं। बंधन निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड भी चल रहा है। बंधन स्मॉल कैप फंड के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ, बंधन लिक्विड फंड के बारे में बता चुका हूँ, बंधन लार्ज कैप की भी चर्चा हो गई है, Bandhan US equity fund of fund, जी हाँ यूएस के अंदर अगर किसी को पैसे डालने हैं तो वो म्यूचुअल फंड के माध्यम से भी डाल सकता है। अमेरिका के अंदर अमेरिका के अंदर बहुत सारी फॉर्चून 500 कंपनीज ऑलरेडी लिस्टेड है, दुनिया की हर कंपनी ऑलमोस्ट यहाँ पर अमेरिका के अंदर लिस्ट होती है, जिसकी वजह से अमेरिका का मार्केट बहुत बड़ा हो जाता है। तो बंधन यूएस के यूएस इक्विटी में भी इन्वेस्ट कर सकते हो आप। Bandhan multi cap fund, Bandhan flexi cap, Bandhan mid cap, Bandhan core equity fund, Bandhan Nifty IT index के अंदर किसी को अगर आईटी इंडेक्स को पकड़ना हो, जैसे इन्फोसिस, टीसीएस अलग अलग शेयर ना खरीद करके अगर वो एक साथ कॉम्बो लेना चाहता है तो Bandhan Nifty IT index fund भी चल रहा है। Bandhan credit risk fund direct growth, Bandhan sterling value fund के सबसे पहले मैंने चर्चा करी। बंधन डायनामिक बॉन्ड फंड भी चल रहा है, Bandhan bond fund short term plan direct growth भी चल रहा है, Bandhan all season bond fund direct growth भी चल रहा है, Bandhan ultra short term fund भी कुछ चुनिंदा फंड्स में से एक है, बंधन निफ्टी हंड्रेड इंडेक्स फंड भी कुछ चुनिंदा फंड्स में से एक है। बंधन हाइब्रिड इक्विटी फंड का भी नाम बड़े जोरों शोरों से मार्केट के अंदर लिया जाता है। तो आज मैंने आपके सामने ये Bandhan AMC से रिलेटेड कुछ Mutual Funds की चर्चा करनी चाहिए। अब कोई सा अगर म्यूचुअल फंड छूट गया हो तो इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इनकम टैक्स फाइलिंग का सीजन बहुत ही जोरों शोरों से चल रहा है। लास्ट डे का वेट मत कीजिएगा। अगर आपका बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट से ऊपर अगर आपका हो गया है, जी हाँ, अगर बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट से ऊपर अगर आपकी इनकम हो गई है जो कि ढाई लाख और तीन लाख है, तो आपको नील I T R ही सही, आपको उस पर कोई टैक्स नहीं देना होता, पर आपको इनकम टैक्स फाइल जरूर करवाना चाहिए। उसके बहुत सारे फायदे भी होते हैं। तो आप ये सर्विसेज आप हमारे द्वारा भी ग्रैब कर सकते हो। बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पे आईटीआर की फाइलिंग आपकी कर दी जाएगी। सिंपल सी बात है। चैनल पर जो आपके सामने दो नंबर रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, इन पर आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यहीं से विदा लेंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे मित्र दस हज़ार सब्सक्राइबर का एक टारगेट चल रहा है, जो कि पंद्रह सौ सोलह सौ मुझे सब्सक्राइबर और चाहिए। थोड़ा सा जोर और लगा दीजिए ताकि टेन के तक पहुंचने में आप सभी की भूमिका रहे। चैनल को सब्सक्राइब करना। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम, जय जगन्नाथ। बहुत बहुत धन्यवाद।